नमस्कार, मैं हूँ Neeraj Mehra और आप देख रहे हैं A1TV का खास कार्यक्रम मुद्दा है गरम। मुद्दा गरम बात करेंगे हम पुलवामा के शहीदों की शहादत को लेकर। सबसे पहले हम पुलवामा में जो शहीद हुए हैं सबको A1TV परिवार की ओर से उनको नमन करते हैं, उनके परिजनों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं उनको ये दुख सहने की शक्ति दे। और इसी पर आज ये विषय रखा गया है हमारा कि आखिरकार ये शहादत कब रुकेगी, कब सरकार इन आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई करेगी, कब जागेगी, आखिरकार ये सिलसिला कब थमेगा, कब रुकेगा। इन सब बातों पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ रहे हैं योगेंद्र जोशी जी हैं, पूर्व आरपीएस है। योगेंद्र जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। पीसी भंडारी जी हैं, राजस्थान हाईकोर्ट के अधिवक्ता हैं। आप भंडारी जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। भंडारी जी, जो घटनाक्रम हुआ है पुलवामा में, पूरा देश उसको लेकर शोक में भी है और आक्रोश में भी है। लोगों ने जिस तरह से खुलकर इस घटना के खिलाफ विरोध जताया है, आप देख सकते हैं छोटा सा गांव हो, कस्बा हो, ढाणी हो या महानगर हो, सारा देश सदमे में है कि आखिरकार ये क्या हो गया, क्योंकि इतने बड़े संख्या में सही जो हमारे देश के जाबाज सैनिक थे उनका शहादत होना वो अपने आप में एक सदमा भी है। और जो खुफिया एजेंसियां हैं उन पर भी सवाल है कि आखिरकार क्यों नहीं इस बात की खबर लगी कि ये इस तरह के हादसे को अंजाम दे सकते हैं। फियादीन हमला ये रहा, पूरी की पूरी गाड़ी टकराई और पूरी की पूरी गाड़ी जो सीआरपीएफ के जवानों की थी वो उठ गई और एक के बाद एक करके उसमें चौवालीस लोगों के शहादत हो गई। आखिर किस तरह से देखते हैं आप इस पूरी शहादत को? क्या लगता है कहीं खुफिया एजेंसियां थी वो फैल रही, या फिर कहीं ना कहीं कोई चूक रही, या जो कार्रवाई लगातार हो रही थी आतंकवादियों के खिलाफ, उनको उनके खिलाफ आतंकवादियों ने एक दुस्साहस का प्रयास किया कि क्यों नहीं एक बार इस तरह का हमला किया जाए जिससे सरकार में और जो है उनमें डर कहीं न कहीं बैठे।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये, अगर फौजी युद्ध में लड़कर के शहीद होता है तो घर वालों को गुमान होता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस तरह से फौजी हमारा चला गया, ये शॉकिंग है। चौवालीस आदमी एक साथ एक झटके में चले जाएं, जवान लड़के हमारे, कि कुछ शादीशुदा हैं, कुछ कमा रहे होंगे, कुछ बच्चे पैदा हुए हैं, तो बड़ा शॉकिंग है। लेकिन देखिए, ये जो काम किया है ये कोई मामूली काम नहीं किया है किसी व्यक्ति ने। एक डेढ़ साल ट्रेनिंग करके पूरा, मतलब बहुत से लोग साथ लगे हुए हैं, तब जाकर काम होता है। गाड़ी भी लेके आए हैं, 200 किलो आरडीएक्स होना उसके अंदर, वहाँ जाके उड़ाना, पूरा प्लानिंग करना, पूरी रैकी करना, तो ये काम इस प्रकार से नहीं है। आतंकवादियों को मारना तो अभी शुरू किया है उन्होंने, चार साल भाजपा सरकार भी रही थी। प्रश्न ये है कि जब तक ये राजनीतिक की इच्छा शक्ति नहीं होगी ना, इस देश में कुछ नहीं हो सकता। इस देश में सैनिक ऐसे शहीद होते रहेंगे और ये कहते रहेंगे हम बदला लेंगे और हम ये ये दिखा देंगे और कड़ी निंदा कर देंगे और यूएन में ये कर देंगे, वहाँ कर देंगे और पाकिस्तान दिवालिया हो गया है। सर, इन बातों से काम नहीं चलता है। ये काम चलेगा इनको इनको सबक सिखाने के लिए।
जब कश्मीर के अंदर दस हज़ार लोगों ने सैनिकों पर पत्थर मारे, मुकदमे हुए, उनके मुकदमे इसलिए वापस ले लिए कि वो बेचारे मासूम हैं। मैं कह रहा हूँ ऐसे लोगों को सूट एट साइड का ऑर्डर क्यों नहीं करते हैं, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है। क्यों हाथ बाँध के रखते हो आप ये? अगर सूट एट साइड का और सैनिक के ऊपर कोई पत्थर उठाता है, उससे बड़ा देशद्रोही को हो नहीं सकता। ऐसे लोगों को जब सूट एट साइड के ऑर्डर ना किए जाए वहाँ, तो ये बढ़ते रहेंगे। क्यों? वो समझ गए हमारा कुछ बिगड़ता है नहीं, नेता कुछ करते हैं नहीं, सेना के हाथ बाँध रखे हैं, जो मर्जी हो करते रहो, मानवाधिकार आयोग आ जाएगा काम में, कभी कोई आ जाएगा, कभी कुछ आ जाएगा, इससे उनकी हिम्मत बढ़ रही है। सवाल ये आज पूरा देश modi जी के साथ खड़ा हुआ है इस वक्त। अब देखना ये modi जी जो बड़ी बड़ी बातें करते थे, अब क्या कर दिखाते हैं। मैं कहता हूँ modi जी पहला काम तो ये करो, सूट एट साइड का ऑर्डर करो कश्मीर के अंदर। यदि किसी ने सैनिक पे पत्थर मारा, ऑर्डर कर दीजिए उनको कि सूट एट साइड कर दें। मैं देखता हूँ कितने लोग पत्थर मारेंगे, नजर नहीं आएगा ये। और जहां इस प्रकार की वारदात हुई है, पूरे सैनिक को भेज करके एक एक घर की तलाशी लो, क्योंकि अकेले आदमी का काम नहीं है, बहुत लोगों ने मिलकर के सारा काम किया हुआ ये। और जब मिले उनकी वो हालत करो उनको, वो पता पड़ जाएगा कि दोबारा काम नहीं करेंगे। लेकिन सवाल ये है कि जब तक आप टिट फॉर टैट नहीं करेंगे, जैसे वो तैसा नहीं करेंगे, गोली का जब गोली नहीं देंगे, एक सर के बदले दस सर नहीं काटेंगे, कुछ नहीं होगा। और आप ही कहेंगे जब आप सूट साइड कर देंगे, कुछ निर्दोष मर जाएंगे, तो ये जो चवालीस मरे वो दोषी थे क्या भाई? अगर दो चार निर्दोष मर जाएंगे, मर जाएंगे, देश के लिए क्या हो रहा है इसके अंदर? दो बार गलतियां कर दी हमने। उस टाइम पहले एक बार जब मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी को किडनैप किया, तब उन आतंकवादी छोड़ दिया आपने। दोबारा अटल जी ने उस टाइम उन छोड़ा अजहर महमूद को, अगर नहीं छोड़ा होता तो आज ये हालत नहीं होती। अब मैं ये कह रहा हूँ, जब हमारे हवाई जहाज किडनैप कर लिया और हमारे यात्री वहाँ थे, वो कह रहे थे आपके यात्री को हम गोली मारेंगे, कि तुम इसको गोली मारो और हम इस आतंकवादी गोली मारते हैं। कोई नहीं मारता, बता रहा हूँ आपको, लाइन पे आए थे ये, हम डर जाते हैं। सवाल ये है, सबक सिखाने का समय आ गया ये। अगर सबक सिखाओगे, जनता में रोष है, जनता में रिबेल है, बहुत इनको संभालना मुश्किल हो रही है। ये समझ लीजिए युवाओं में जो जोश देखने को मिल रही है, ये बर्दाश्त के बाहर हो जाएगा। और मैं बता रहा हूँ कि ऐसा ना हो, अराजकता आ जाए, इन, इन नेताओं को लोग मारना शुरू कर देंगे, बता रहा हूँ आपको। इस तरह की बातें करते हैं। आज मुझे बहुत अफसोस हुआ, हालांकि राजनीति की बात है, modi जी वहां जाकर के उद्घा-, मतलब उद्घाटन करें, झांसी में जाकर भाषण दे रहे हैं आकर के। अरे सैनिकों की लाशें आई हुई हैं वहाँ दिल्ली में, जाओ ना यहाँ, यहाँ क्या कर रहे हो, भाषण दे रहे हो आप यहाँ? आज भी, अब भी टाइम भाषण देने का, भाषण देने टाइम नहीं है, काम करने टाइम है, सबक सिखाने टाइम है।
जोशी जी, भंडारी जी का कहना कहीं ना कहीं अब सबक सिखाने का वक्त आ गया है, भाषण देने का समय नहीं है, भाषण से काम नहीं चलने वाला। युवा उद्वेलित है, देश में आक्रोश है, गुस्सा है और कहीं ना कहीं ये गुस्सा आक्रोश भड़क गया तो देश में अराजकता की स्थिति हो सकती है। आपको लगता है कि वाकई में अब जो है वक्त जो है बातों से जो है लोगों का दिल बहलने वाला नहीं है। लोग चाहते हैं कि कार्रवाई हो, टिट फॉर टैट की कार्रवाई हो, जो आतंकवादी जहां घुसे हैं वहां उन्हें घुसकर मारा जाए ताकि भविष्य में वो इस तरह का कायराना घटना को अंजाम नहीं दे सके। जोशी जी।
नीरज जी, भंडारी जी ने बहुत सारी बातें की हैं, बहुत ही ज़्यादा अपने आप को ये बताने का कि हम देश के प्रति ये भावना रखते हैं और देश की बात को नेताओं को सुनना चाहिए। मैं आपको बताना चाहूँगा कि चाहे कितनी भी बातें कर लें कि हम बहुत बड़े तुर्रम खां रहे हैं, हम बहुत बड़े ऐसे रहे हैं कि हम वहाँ ये कर देंगे, हम ये कर देंगे। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो पाकिस्तान का बॉर्डर है वो इनसे कंट्रोल नहीं हो रहा। ये कहते हैं साहब क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, वहाँ से आ रहे हैं, ये नहीं हो रहा। दूसरा, ये जब भी किसी आतंकवादी को मारने जाते हैं, पहले अपना सैनिक मरता है, बाद में वो मरते हैं। मैं ये देख रहा हूं कि इजराइल है, फ्रांस है, क्या, क्या आपके ट्रेनिंग में क्या कमी है?
करेक्ट,
या तो आप लापरवाही बरतते हैं, आप ट्रेनिंग नहीं देते हैं सही। मैं ये कह रहा हूं कि रोज पांच आदमी मर रहा है तब इस देश के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी चौवालीस नहीं नीरज जी, चौवालीस हजार सैनिक मरेंगे। जब ढाई हजार सैनिकों को ले जाने वाले जिनके पास हथियार हैं, अरे साहब वही सुरक्षित नहीं है, तो नीरज जी आप 130 करोड़ सुरक्षित बिल्कुल भी नहीं है। ये जितने नेता हैं ये सिर्फ अपनी नेतागिरी करने के अलावा दूसरा कोई काम नहीं करते हैं।
सही कह रहे हैं,
हम खून का बदला लेंगे, हम एक एक बूंद का बदला लेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, ये नेता कुछ नहीं करेंगे, ये सेना कुछ नहीं करेगी और इसी तरह से सैनिक मरते रहेंगे और कटते रहेंगे। मैं आपको इस आपके माध्य-, आपके टीवी चैनल के माध्यम से जनता को आगाह करना चाहता हूं कि जगह और इस प्रकार के नेताओं को अब सबक सिखाया जावे, इनकी सुरक्षा हटाई जावे, इनकी सुरक्षा में जो सैनिक लगे हुए हैं वो वहां से विड्रॉ हो जाने चाहिए। अब पाकिस्तान ले लीजिए, पाकिस्तान का दूतावास सीआरपीएफ वहां लगा दी गई है कि उनकी सुरक्षा करेंगे। मैं ये कहता हूं कि नरेंद्र modi क्या पाकिस्तान के दूतावास को बंद नहीं कर सकते थे? क्या अपने दूतावास के कर्मचारियों को विड्रॉ नहीं कर सकते थे? लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, ये डरते हैं पाकिस्तान और चीन से।
नहीं करेंगे,
इनकी हालत इतनी खराब है, अगर चीन 24 घंटे के अंदर अंदर नरेंद्र modi को सबक सिखा सकता है। ये डरते हैं, इनमें दम नहीं है। अगर इनमें दम हो तो पाकिस्तान क्या चीज है? पाकिस्तान चीन की गोद में बैठा हुआ है और चीन ने कह दिया कि पाकिस्तान की तरफ नजर मत उठाना। अरे साहब, अरुणाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री जाता है, चीन कहता है आप अरुणाचल प्रदेश में कैसे चले गए? ये क्या तमाशा हो रहा है? इसका मतलब यह है कि हमारे देश की राजनीतिक पार्टियां इतनी गंदी हो गई हैं, इनके विचार इतने गंदे हो गए हैं, ये 24 घंटे राजनीतिक द्वेषता में एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालते रहते हैं।
ये देश के बारे में नहीं सुनते हैं, ये सेना क्या कर रही है इसके बारे में इनको कोई ज्ञान नहीं है, ये इनको ये पता नहीं है कि
सिर्फ राजनीतिक रोटियाँ सेकने का काम करते हैं।
बिल्कुल, आप देखिए सिद्धू का स्टेटमेंट मैंने देखा आज, मैं कह रहा हूँ सड़क पे बुला करके और फांसी लगाना चाहिए इस आदमी को।
ये अपनी रोटियाँ सेकते हैं।
वो कह रहे गोली से बात नहीं चलेगी, बात से बात चलेगी।
भंडारी जी, लगता है आपको बिल्कुल इसमें नेता अपनी राजनीति चमकाने के लिए, सिर्फ वाहवाही लूटने के लिए बयानबाजी करते हैं, लेकिन जब वक्त आता है कार्रवाई का तो उस समय कहीं ना कहीं डर उनमें है अपनी छवि खराब होने का कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे,
अरे सर्जिकल स्ट्राइक को कैश कर रहे हैं, सर्जिकल स्ट्राइक सैनिकों ने कर दी, उसको कैश कर रहे हैं आप, उससे वोट मांग रहे हैं आप, शर्म की बात है।
सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल, सर्जिकल, अरे सर्जिकल स्ट्राइक को भी हमने तो देखा नहीं, हमको दिखाया जावे क्या किया सर्जिकल स्ट्राइक में, और दोबारा दिखाया जावे और फिर सर्जिकल स्ट्राइक करें।
आपने किया क्या करके वहां सर्जिकल स्ट्राइक करिए? नहीं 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 नहीं, मैं तो नहीं नहीं कोई बात नहीं, अपन नहीं नहीं वो हमारे सैनिक करते हैं। नहीं नहीं जोशी जी, मैं नहीं जोशी जी, नहीं नहीं जोशी जी, मैं आपसे सहमत हूँ, सैनिक करते हैं हमारे, सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं,
अगर कुछ करना हो तो करके दिखाएँ हमें।
लेकिन सर्जिकल स्ट्राइक को भुनाने का प्रयास करना तो कुछ प्रयास है एक तरह से, कम से कम
होती है और किए उन्होंने, लेकिन उस सर्जिकल को भुनाने का काम क्यों कर रहे हो आप?
मैं ये कह रहा हूँ
आपने किया है क्या?
आपने शहादत
साहब,
अपने नेताओं अपने बच्चों को भेजो।
को कहीं ना कहीं,
मैं ये कह रहा हूँ ये किसी को मारते हैं।
मैं कह रहा हूं नेताओं को, modi जी अपने भाई भतीजों को भेजो आप, अपने बच्चों को भेजो वहां पर, तब तुम मालूम पड़ा क्या होता है। बच्चा जब मरता है क्या होता है, ये बच्चे की दर्द होता है तो रात को नींद नहीं आता है माता पिता को। और वहां वो जवान जिनको 25 साल का 30 साल का जवान किया, माँ ने तैयार किया उसको, बीवी ने उसको भेजा उसको, और उसका ये उसका ये अंजाम हो गया, ये नींद नहीं आती है। और आप लोग बैठे वहां पर भाषण देते हो, ये समय नहीं है। जो इंटरनेशनल लॉ हो देखे, कानून देखेंगे, उड़ाओ, मैं बता रहा हूँ 15 करोड़ का मच्छर देश, हम 130 करोड़ के देश।
लेकिन भंडारी जी कहीं ना कहीं नियम कायदे भी कुछ चीजें होती है। आपने कहा यूएनओ की भी बड़ी बात है, भूमिका होती है, तो ऐसा, ऐसा और जब, जब इस तरह की,
सर निमट लेंगे ना, दिक्कत क्या है हमारे फांसी, अरे हम तो मरते वैसे ही रहे हैं।
अरे साहब नीरज जी, उत्तर
नीरज जी मैं
जब इस तरह की,
कोरिया, उत्तर
मानता हूं आपकी बात।
जब इस तरह की कार्रवाई हो
कोरिया तो यूएनओ को मानता नहीं है, एक छोटा सा देश है उत्तर कोरिया, क्या मान रहा है वो?
अरे वो इसराइल,
वो किसी की नहीं सुनता, वो अपने देश की सुनते हैं, इजराइल वाले अपने देश की सुनते हैं।
इसराइल, इसराइल छोटा था, इसराइल छोटा है, 52 देश घबराते हैं उससे। और एक बार दोबारा करके दिखा दे, आप देखिए अमेरिका के
तो कहीं ना कहीं इच्छा शक्ति कमी है, मानते हैं आप नेताओं में इच्छा शक्ति कमी है, हमारे देश के नेताओं में आपस में एक दूसरे की फूट में है।
नेताओं की इच्छा शक्ति बिल्कुल कमी है, उनको तो सत्ता सुख चाहिए, वोट कैसे लेने हम। अब आप देखना नीरज जी, मैं आपको बता रहा हूँ, आपके चैनल पे फिर हम आएंगे, आपका चैनल देखता हूँ, बहुत लोकप्रिय है। अभी आप देखा दो चार दिन रुक जाओ, इसी को कैश करेंगे नेता लोग, इसी में बात करेंगे, इसी में वोट मांगे, आप देखना ये। मैं कह रहा हूँ वैश्याओं से गई भी तो हो रही है। अगर जरा सी शर्म है इस वक्त तो do and die करके दिखाइए आप। ये सारे प्रोग्राम छोड़ दो, सारे कार्यक्रम छोड़ दो, सिर्फ इस बात में मीटिंग करो कि इनको कैसे सबक सिखाया जाए। कश्मीर के अंदर एक एक घर के अंदर जाकर देखिए कौन सा आतंकवादी कहाँ छुपा हुआ है, कौन मदद कर रहा है, देखे जाइए और उनको छोड़िए मत। ये जो कानून देखे जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम वैसे ही मर रहे हैं और वैसे मरेंगे, लेकिन इनको सबक सिखाने समय आ गया है। अगर आप सबक नहीं सिखाओगे, मैं फिर कह रहा हूँ युवा में आक्रोश है। मुझे एक बात समझ आती, कोई आतंककारी कभी भी किसी नेता को नहीं मारता।
बिल्कुल भंडारी जी, भंडारी जी, जोशी जी आपकी बात पे फिर चर्चा करेंगे। शहादत आखिर कब रुकेगी? शहादत भंडारी जी ने और जोशी जी दोनों ही काफ़ी गुस्से में हैं और गुस्सा जायज़ भी है कि देश में ये गुस्सा सिर्फ जोशी जी और भंडारी जी का ही नहीं है, देश की आवाम में इस समय बहुत ज़बरदस्त गुस्सा है, रोष है, आक्रोश है।
सर, हमारे परिवार के चालीस लोग मर गए हैं। ये जी, हमारे परिवार के चालीस लोग मर गए हैं,
और बिल्कुल चौवालीस जो है हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए, तो वो आम आदमी को आक्रोश है।
चौवालीस लोग मर गए हमारे परिवार के,
आप देख सकते हैं कि जब से ये जो है घटनाक्रम हुआ उसके बाद से देश भर में लोगों में श्रद्धांजलियाँ देने का दौर चल रहा है, जगह जगह पर लोग आक्रोशित है और जितना भी सोशल मीडिया है उसके माध्यम से अपनी भावनाएं प्रकट कर रहे हैं। और ये भावनाएं जो भी सामने आई है ये आम आवाम की भावना एक तरह से इजहार इन्होंने यहाँ चैनल के माध्यम से की है। और लगता है कि सरकार को, क्योंकि सरकार को भी कोसा जा रहा है, सरकार को कोसना भी जरूरी है क्योंकि सरकार के पास पे ही सारी सल्तनत की कमान हाथ में है, उनको ही पता है कि कैसे आतंकवादियों से निपटना, कैसे गृह शांति रखनी है, बरकरार रखनी है। जोशी जी, आपको लगता है राजनीतिक नेताओं की जो इच्छा शक्ति है वो कहीं ना कहीं कमजोर है, जिसके चलते इस तरह घटनाएं बढ़ती जाती है? क्योंकि जिस तरह आपने कहा कि जब पत्थरबाजों के मुकदमे वापस होंगे तो उनमें डर नहीं होगा, और जब डर नहीं होगा तो वो आखिर किससे डरेंगे, क्योंकि उनको पता है यदि हम पथराव करेंगे या फौजियों पर गोली भी बरसाएंगे, लाठियां भी बरसाएंगे तो हमारा बिगड़ने वाला कुछ नहीं है, क्योंकि जो भी सरकार आएगी वो मुकदमे वापस ले लेगी। तो यही कारण, इस तरह के कारण है जो इस बातों को बढ़ावा देते हैं। आपको लगता है ये जो इस तरह के जो राहत मिलती है वो कहीं ना कहीं उनको बढ़ावा देती है?
अरे नीरज जी, राजस्थान में सारे प्रदेशों में जैसे ही कोई सरकार जाने लगती है तो वहां के जितने भी मुकदमे होते हैं राजनेताओं पे, पब्लिक पे, अब यही आप करोड़ सिंह भैंसला को देख लीजिए, इनके पहले के मुकदमे थे बहुत सारे, सारे विड्रॉ कर लिए। तो ये क्या करते हैं नेता, क्योंकि इनको ये पता है कि जब हम आएंगे तो हमारे ऊपर भी ऐसे होगा, तो उनके माफ करके चलो तो ये हमारे माफ कर देंगे। ये इस तरह की रणनीति ये अपनाते रहे हैं और उसका कारण यही है कि अपराधी सबल होता आया है और जो <clears throat> सुरक्षा गार्ड हैं वो कमजोर होते आए। मैं ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान का टीवी आप देख नहीं सकते और इंडिया का टीवी पाकिस्तान देख सकता है। अब ये चौवालीस जो मरे हैं, इनके जो शवों को ले जाया जाएगा, दफनाया जाएगा, इनका क्रंदन इस टीवी पे दिख रहा है, ये पाकिस्तान वाले सब देख रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूं, वो खुश हो रहे हैं।
वो एंजॉय कर रहे हैं, वो खुश हो रहे हैं।
मैं ये कहना चाहता हूं कि जब भी हमारे देश के सैनिक किसी भी आतंकवादी को मारते हैं, किसी भी पाकिस्तानी सैनिक को मारते हैं, तो उनके भी फोटो हमारे टीवी पे आने चाहिए, उन लोगों का क्रंदन भी हमारे टीवी पे आना चाहिए, ताकि हमारे देश के नागरिकों को आराम मिले, ये पता चले कि हमारे देश के सैनिक भी कुछ कर रहे हैं।
जोशी जी, मैं तो कह रहा हूँ,
लेकिन बातें करते रहेंगे, बातों से कुछ होने जाने वाला नहीं है।
जोशी जी, मैं तो एक बात और कहता हूँ,
बातें ही करते रहेंगे भंडारी जी, बातों से कुछ होने वाला नहीं है। लोगों का आक्रोश है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और इस आक्रोश की क्रियान्विति हो सकती है कि क्योंकि गुस्सा कहीं ना कहीं फटता है और फटता है तो वो, वो नुकसानदेह भी होता है। आपको लगता है नेताओं को लोगों के आक्रोश से बचना चाहिए और उस आक्रोश से बचते हुए सरकार को जो अहम निर्णय करना है, हालाँकि सरकार, हमारे देश के प्रधानमंत्री ने साफ तौर पर कहा है कि शहीदों की शहादत खाली नहीं जाएगी, हम बदला जरूर लेंगे। और, और ये बिल्कुल सही कहा
ये तो बहुत सुन चुके हम,
ये बात तो कई
आपने।
ये तो मैं बचपन से सुन रहा हूँ, बराबर सुन रहा हूँ।
बार सुन चुके हैं।
कोई सरकार आई हो कि शहादत बेकार जाएगी नहीं, बदला लेंगे, ये होगा, कड़ी प्रतिक्रिया कर देंगे, हमने ये कर दिया, उसको दिवालिया हो रहा है, सर इनसे काम नहीं चलेगा।
हाँ
मुझे तो आज बहुत अफसोस हुआ जब हमारे प्रधानमंत्री जाकर झांसी आकर के उद्घाटन कर रहे हैं, यहाँ सैनिक के परिवार के अंदर मुंह में खून है उनके, चैन नहीं पड़ रहा, बच्चे घर परिवार तिल बिलख रहे हैं और आप जाकर के वहाँ भाषण दे रहे हो, करोड़ों रुपए अपने भाषण में अपनी रैली में खर्च कर रहे हो। अरे हमारे सैनिकों में खर्च कर दो भाई, ये पैसे वहाँ मत खर्च करो। कोई जरूरी है उद्घाटन करना, सिंपल तरीके उद्घाटन करना, क्या जरूरी है वहाँ भाषण देने की, करने की, इतना पैसा बर्बाद करते हो, सैनिकों पर पैसा खर्च करो सर। और एक बात और कह रहा हूँ, जब हम कश्मीर या कहीं भी आतंकवादी मारते हैं, मारने के बाद चौराहे पर लटकाओ उसको, ताकि हर नागरिक जूते मारे उसको और देखे पाकिस्तान क्या नतीजा निकल रहा है ये। जब तक ये नहीं करेंगे इस प्रकार से, मैं कह रहा हूँ कुछ नहीं होगा
लेकिन भंडारी जी कहेंगे फिर मानवाधिकार आ जाते हैं, कई संगठन आ जाते हैं कि नहीं गलत करिए सरकार।
सर, जनता देख लेगी। मानवाधिकार आयोग वहाँ एक्चुअली में बनाया क्या किस लिए है, किसी साथ अन्याय हो तो ऐसा ना हो, लेकिन अन्याय के साथ अन्याय करने में कोई गलत नहीं होता है, बता रहा हूँ आपको,
क्या लगता है अन्याय के साथ अन्याय करने में कोई गलत नहीं है?
कोई गलत नहीं है, निर्दोष साथ कर तो गलत है।
बिल्कुल बिल्कुल नीरज जी, बिल्कुल नहीं है। और अगर ये नहीं करेंगे तो देश गर्त में जाएगा, उससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। इस देश की हालत और खराब होती रहेगी। अभी चौवालीस मरे हैं, फिर चौवालीस हजार मरेंगे और रोज लाशें आती रहेंगी। हमारे देश में एक आदत है, रोज जो सैनिक मरता है उसके गांव में एक उसकी मूर्ति लगा देते हैं, उसका माल्यार्पण कर देते हैं। ये हमारे देश के अंदर परंपरा चली आ रही है कि शहीद का मूर्ति लगाओ, माल्यार्पण करो, मूर्ति लगाओ, माल्यार्पण।
तीन हजार करोड़ रुपए पटेल जी की मूर्ति में लगा दिया, क्या मिल रहा है मुझे आप बताइए।
अरे हाँ, उस, उस तीन हजार करोड़ की
यही तीन हजार करोड़ रुपए हमारे सैनिकों की जाता, उनके परिवारों को मिलता तो मजबूत बनते।
सैनिकों में जाता है। आप बाउंड्री को सही करिए, आप जो पाकिस्तान हिंदुस्तान
मतलब कर क्या रहे
कहीं कहीं लगता है जो हमारे देश की सीमा है वो भी, वो भी सुरक्षित
की सेना है उस पर लगाते,
modi जी का आप
नहीं है।
उस पर नहीं लगाएंगे।
पुराना वीडियो देख लो, बहुत बातें करते थे कि आतंकवाद कहाँ से आता है, ये वहां से आता है, रोकते क्यों नहीं हो? अब आपको क्या हो गया है? कहाँ है सुषमा जी वो, कहाँ है वो modi जी जो जोर जोर चिल्लाए कहते थे? लेकिन हम आज राजनीति नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं modi पूरा देश आपसे खड़ा हुआ है, आप चालीस काटे हैं, चार सौ लेके आइए, हम आपके लिए कहेंगे modi पीएम बनने चाहिए इस देश के, हम आपकी मदद करेंगे, पूरा देश नागरिक आपकी मदद करेंगे, लेकिन चौवालीस के बदले में चार सौ चालीस लेके आइए। कैसे कर आइए? उस अजहर महमूद को वहां से पकड़े घसीट के लाइए। मैं कह रहा हूं अजहर महमूद हमारा अपराधी है, उसको लाने के लिए आज तक किसी ने कोई प्रयास नहीं किया है। अपराधी है, पाकिस्तान में रह रही है, उसको क्यों नहीं ला रहे, मुझे समझ में नहीं आ रही है, क्यों नहीं प्रयास करें लाने के उसको, जिसको छोड़ा गया था, जिसको आपने हमारे किडनैप किए थे लोगों से, एक दो मर भी गए थे और आपने छोड़ा था उसको, वो व्यक्ति पाकिस्तान में शरण के अंदर है, उसको वापस लाने के लिए क्या कार्रवाई करी है? कुछ कार्रवाई नहीं करते हैं, बल्कि नवाज शरीफ की माँ की जाके पैर छूते हो, शर्म आनी चाहिए। मैं कह रहा हूँ ये अगर थोड़ी शर्म बाकी है हमारे नेताओं में,
जोशी जी, एक आतंकी संगठन ने इस पूरे घटनाक्रम की ज़िम्मेदारी भी ली है। क्या लगता है सरकार को उस कम से कम उस आतंकवादी संगठन को प्रदेश में बैन भी कर देना चाहिए और जो भी उसके करता धरता है कम से कम उनके खिलाफ तो कार्रवाई करनी
अजी ऐसे
कश्मीर हुर्रियत हुर्रियत है ना,
जब सीधे जब सीधे सीधे कोई ज़िम्मेदारी ले रहा है,
ऐसे आतंककारी तो कई हमारे देश में है संगठन, जिनको ये बंद ही नहीं कर पा रहे।
कश्मीर में नीरज जी ये जो हुर्रियत फुर्रियत जो है ना, इनके नेता पकड़ लगाओ के सड़क पर ला करके जनता में सौंप दो हमारे को, या अमरजान ज्योति में लिया हुआ आप बताते हैं, हम बताएँ कौन सा हुर्रियत बचेगा और कौन सा क्या बचेगा।
हाँ बिल्कुल।
ये नेता लोग ही शरण देते हैं, ये चाहे कोई हो, चाहे congress हो, भाजपा हो, कोई भी हो, मुफ्ती मोहम्मद हो, चाहे एनसी हो, कोई हो, इनका एक ही काम है इन लोगों को पनाह देना। मुझे उस दिन बड़ा अफसोस हुआ था जब भाजपा ने सरकार बनाई थी मुफ्ती मोहम्मद के साथ में, तो उसने क्या स्टेटमेंट दिया था कि पाकिस्तान के कारण से हमारे शांति चुनाव हो गए। मैं कह रहा हूँ उसी वक्त उसको देशद्रोही को पटक देना चाहिए अंदर, जब तक ऐसा नहीं करोगे तो ये
लेकिन कहीं ना कहीं सारा खेल सत्ता का ही चल रहा है। फिर आप, आपके अनुसार तो ऐसा लगता है कि पूरा खेल सत्ता का ही है, शहीद हो चाहे वो आतंकवादी हमले हो, कहीं ना कहीं
आप खुद, मैं तो जो देखा है, जो वास्तविकता बता रहा हूँ, चार सड़कें जो थी, और क्या कहा था जब इनकी सरकार थी भाजपा की और मुफ्ती मोहम्मद की, वहां से वहाँ सिक्योरिटी सारी हटा ली गई थी वहाँ। क्यों आप हटा रहे हो, मुझे समझ आ रहा है। सत्ता में रहने क्या शौक आ रहा है आपको? आप तो टिट फॉर टेट करिए, सी ए मैं कह रहा हूँ सूट एट साइड करिए आपको। हमारे कश्मीर के पंडित यहाँ गए, हम नारे लगा रहे हैं, वहाँ भेज देंगे, कर देंगे, क्या भेजेंगे? जब जाके सूट न कर लगे लगोगे ना, अपने आप सही रहेंगे। धारा तीन सौ सत्तर हटाने की बात कर रहे थे, हटाते नहीं हो, पूरा देश हाथ में हटाई तीन सौ सत्तर धारा। मैं कह रहा हूँ पूरा पूरे देश के अंदर आप, आप मतदान करा देख लो, सब आपके साथ में इस वक्त।
जोशी जी कहीं ना कहीं लगता है सख्ती बरतने की जरूरत है, क्योंकि अब जो है बातों से काम नहीं चलने वाला है और देश की जनता समझ गई है, सरकारें कोई सी भी रही हो, चाहे modi जी की रही हो, चाहे किसी की भी रही हो, उससे पहले मनमोहन जी की रही हो, या
नीरज जी, ये अगर ये अगर सख्ती नहीं बरतेंगे तो टेररिस्ट इन पे सख्ती बरतेंगे, ये नहीं बरतेंगे तो टेररिस्ट इन पे सख्ती बरतेंगे, इन पे पाकिस्तान सेना हावी हो जाएगी, इन पे चीन की सेना हावी हो जाएगी और ये अलग थलग पड़े, पड़े रहेंगे अगर इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की तो। इनको चाहिए कि ये जल्दी से जल्दी कार्रवाई करें। अब कह रहे हैं आज नहीं कल मीटिंग करेंगे, कल सर्वदलीय मीटिंग करेंगे, 24 घंटे निकल जाएंगे, 48 घंटे निकल जाएंगे, 6 महीने निकल जाएंगे, साल भर निकल जाएगा और सब लीपा पोती करके ये नेता अपनी नेतागिरी वापस करना चालू कर देंगे।
तब तक आतंकवादियों को भागने का मौसम मिल जाएगा।
पाकिस्तान से अड़सठ टन चीनी का आयात क्यों किया गया मुझे समझाइए। जो हमारा दुश्मन है, जिसको कमजोर करना है, चाइना हमको आंख दिखा रहा है, चाइना से इंपोर्ट क्यों करते हो आप? लगाइए ना बैन, आप लोगों को जागरूक करिए ना।
चाइना के सामान ही आ रहे हैं भाई, क्यों आने दे रहे हो चाइना के सामान यहाँ?
सारा पूरा चाइना, चाइना पैसे कमा रहा है हमारे से, पाकिस्तान हमारे से पैसे कमा रहा है, हम हमारे लोगों को मार रहा है।
आपको आपको लगता है आंख भी दिखा रहा है, पैसा भी कमा रहा है और हमारी अर्थव्यवस्था को कमजोर कर रहा है, उसके बावजूद भी हम जानबूझकर
चाइना को अगर आप पाकिस्तान का पानी क्यों नहीं बंद करते हैं, सिंधु नदी में पानी वहां जा रहा है, अब बंद कर दिया, अभी लाइन पर आ जाएगा वो। लेकिन नहीं, हम वर्ल्ड में नाम कमाना है ना, पानी बंद नहीं किया आज भी।
अभी भी नहीं किया, पानी बंद नहीं किया इन्होंने। हाँ
अगर नदी पानी बंद कर दोगे पाकिस्तान लाइन पर आ जाएगा ये। चाइना से आप इंपोर्ट बंद कर दिया, अब लाइन पर आएगा सारी ये, और जनता को सोचना पड़ेगा।
नहीं, लेकिन लेकिन भंडारी जी, ये जो घटनाक्रम हुआ, शहादत हुई है, ये तो वाकई में बिल्कुल बहुत ही गंभीर विषय है। इस विषय पर भी अगर राजनीति कोई करता है, चाहे वो पक्ष करे, चाहे विपक्ष करे, चाहे कोई और करे, तो बहुत ही मुझे लगता है इससे बड़ा इससे बड़ा निंदनीय कुछ नहीं हो सकता।
धिक्कार है, धिक्कार। मैं कह रहा हूं, मैं तो यही कहा भी था, मैं कहा पाकिस्तान से बाद में बदला लो, पहले उनको सबक करो जो राजनेता इसके अंदर आकर राजनीति करने की कोशिश कर रहा है। जनता देख लेगी, मैं बता रहा हूं आपको, जनता में जो जोश जबरदस्त चल रहा है इस वक्त, रोष है, बच्चे बच्चे के अंदर रोष हो रही है। नेताओं समझ जाओ, अभी बता रहा हूं आपके लोकप्रिय चैनल के माध्यम से मैं इनको सबक, इनको चेतावनी दे रहा हूं, समझ जाइए आप, मत बोलिए अनशन।
ये नेता समझ रहे हैं, नेताओं को ये पता है, नेताओं को नेताओं को ये अच्छी तरह पता लग गया कि हम अपनी राजनीति नहीं कर सकते, करेंगे तो जनता जूते मारेगी, इसलिए ये इसी तरह से टालते रहेंगे। नीरज जी, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि इस देश के खून में राजनीति है इस तरह की, ये आज नहीं थोड़े दिन बाद फिर वही राजनीति करते फिरेंगे और हमारे सैनिकों को सब भूल जाएंगे। इनकी जो शहादत हुई उसको ये सब भूलने का प्रयास करेंगे, पब्लिक को और मुद्दा दे देंगे, कोई नया मुद्दा पकड़ा देंगे और इस देश के अंदर कभी भी इस तरह की क्रिया नहीं करने देंगे।
लेकिन जोशी जी, अब जनता भ्रमित नहीं होगी, युवा जो है सड़क पे आया हुआ है, अब
ये ऐसे नेता है।
बिल्कुल जोशी जी, भंडारी जी, आपने कहा कि ये शहादत को नेता कुछ दिनों में फिर बुलाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि नेताओं के ये रगों में है कि वो फिर कोई नया मुद्दा देश की जनता को पकड़ा देंगे।
भ्रमित नहीं होगा।
लेकिन आप दोनों स्टूडियो में बता रहे, आप दोनों ने इस विषय पर अपनी बात बेबाक तरीके से रखी और कहीं ना कहीं जो देश की जनता है उनका एक तरह से आपने नुमाइंदगी की, उनकी बात रखी कि किस तरह की भावनाएं लोगों के जहन में है और लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ, आतंकवादी संगठनों के खिलाफ सरकार कार्रवाई करे, जिससे कि जो जिन जवानों की शहादत हुई है वो बेकार नहीं जाए। आप दोनों पधारे, आप दोनों को बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे जोशी जी और भंडारी जी, जिन्होंने साफ तौर पर जिस तरह से अपनी भावनाएं व्यक्त की, उससे साफ लगता है कि देश की जनता में जो जवान शहीद हुए हैं उनके प्रति जो है श्रद्धांजलि तो है ही, साथ में लोगों में आक्रोश लगातार बढ़ रहा है और लोग चाहते हैं कि भारत सरकार कम से कम आतंकवादी संगठनों के खिलाफ कठोर कार्रवाई करे और जिन आतंकवादी संगठनों के कारण, जिन आतंकवादियों के कारण ये हमारे जवान शहीद हुए हैं, उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई हो, कहीं ना कहीं उनका उन, उनके खिलाफ भी इस तरह का कोई कार्रवाई हो जिससे कि लोगों को शांति मिल सके। वरना इस देश की जनता जो नेतागिरी इस पर हो रही है, जो नेताओं की बयानबाजी हो रही है, उसको गंभीरता से ले रही है और आने वाले समय में उन नेताओं को भी सबक सिखाने से नहीं चुकेगी जो शहादत पर भी कहीं ना कहीं राजनीति करने का प्रयास करेंगे। मुद्दा में आज के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए A1TV.